Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS, and today in this session that is for अभ्यास 2.0 जो कि हरियाणा सिविल सर्विसेज 2024 के लिए है। इस सेशन में, रीजनिंग के सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे रैंकिंग के रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन बने थे, ठीक है। रैंकिंग टॉपिक है एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिसमें कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से जो भी क्वेश्चन थे और साथ ही साथ मैं इसमें आपको बेसिक कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा और साथ ही साथ हम कुछ क्वेश्चंस को भी इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक है। प्रीवियस वीडियो में भी शायद मैंने किसी एक क्लास में मैंने इसको डिस्कस किया होगा रैंकिंग को, बट इसमें हम डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सेशन को शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि Ranking Sequence, ये Ranking Sequence आप इससे जो है कंपैरिजन कंपैरिजन से थोड़ा इसको रिलेट कर सकते हैं। कंपैरिजन में भी उसी तरह के थोड़े क्वेश्चन होते हैं, बट उसमें आपको एक पजल की फॉर्म में क्वेश्चन बन सकता है, इसमें भी पजल की फॉर्म में बनेगा। मैं आपको बताऊंगा क्वेश्चन किस तरह से बनेगा, ठीक है। चलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि HCS Prelims का जो ये फास्ट ट्रैक बैच है, ये आ, किस क्या आपको इसमें चीज़ें मिलेगी। एक, एक तो आपको ये थर्टी फाइव थाउजेंड में जो है आप इसको परचेज़ कर सकते हैं फॉर 75 डेज़, ठीक है। और इसमें अगर हम बात करें abhimanu IAS की, तो abhimanu IAS जो कि HCS preparation के लिए नंबर वन इंस्टीट्यूट है, ठीक है। इसने 41 प्लस सिलेक्शन दी है, ठीक है, इन 2021 में 27 प्लस सिलेक्शन दी है 2022 में, ठीक है। इसमें आपको क्या क्या चीज़ें अवेल हो रही हैं, ठीक है। ऑनलाइन क्लासेस हैं, offline, online, C SET classes, PDF notes, test series, mentorship, ये सारी चीज़ें इसमें अवेल हो रही हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि Ranking Sequence क्या है। Ranking Sequence क्या होता है, आपको रैंकिंग मिलती है किसी भी जॉब में, ठीक है। डेजिग्नेशन में रैंकिंग है, रो में, एक लाइन में, एक कतार में, ठीक है, क्यू, लाइन, क्लास, ठीक है। और इसी तरह से आप बोल के चलो कि इसमें एग्ज़ाम्स वगैरह जो भी हम इसमें ट्राई करते हैं, ठीक है, कोई हमने टेस्ट सीरीज ली उसमें हमारा रैंक बन रहा है, ठीक है, तो उसमें आपको रैंकिंग मिलेगी। इवन आपको इंडिसेस, इंडेक्स जो रहते हैं उनमें भी आपको रैंकिंग देखने को मिलती है, ठीक है। आपने देखा होगा रैंकिंग जो रहती है इंडेक्स में अगर हम देखेंगे तो पॉपुलेशन के उसमें देखें तो इंडिया सबसे पहले नंबर पे है। अगर हम उसमें दूसरे एंड से देखें तो इंडिया लास्ट नंबर पे आएगा। दोनों तरफ से इसमें रैंकिंग होती है, ठीक है। वैसे अगर हम इसमें देखें पासपोर्ट इंडेक्स हो गया या हैप्पीनेस इंडेक्स हो गया तो उसमें भी आपको रैंकिंग देखने को मिलेगी। ओके, तो अभी देखिए यहाँ पे ये रैंकिंग आपको जो है इसके रिगार्डिंग किन्हीं भी कोई भी इसमें वर्ड इसमें इंक्लूड हो सकता है कि किसी भी तरह से रैंकिंग आपको दी हो, ठीक है। ज़्यादातर आपको क्वेश्चन आता है क्यू, रो या लाइन में से, ठीक है, क्लास में से भी बनते हैं। तो आपने ध्यान रखना है कि एग्जाम्पल आपको मैं बता दूं, रो में जो पर्सन रहते हैं वो इस तरह से रहते हैं, ठीक है। एक रो है मान लीजिए, एग्जाम्पल है, ठीक है। अब इसमें रो में क्योंकि ये पर्सन है ये स्टैंडिंग पोजीशन में, तो इसमें इनका सभी का लेफ्ट होगा इस तरफ और सभी का राइट होगा इस तरफ, ठीक है। हमारे लेफ्ट की तरफ इनका लेफ्ट हैंड, हमारे राइट की तरफ इनका राइट हैंड, ठीक है। और क्योंकि ये रो है, ठीक है। अब यहाँ पे जो लेफ्ट हैंड पे ये पहला पर्सन है, second, third, fourth, fifth, six, seven, सात लोग हैं, ठीक है। हम किसी एक पर्सन को यहाँ पे लेके चलते हैं, जैसे मान लीजिए ये है, ठीक है। लेफ्ट से कौन से नंबर पे आ रहा है? लेफ्ट से आ रहा है फोर्थ नंबर पे, लेफ्ट से फोर्थ नंबर पे। राइट से देखेंगे तो राइट से कौन से नंबर पे है? राइट से भी फोर्थ नंबर पे, ठीक है। टोटल पर्सन कितने थे? टोटल तो उसमें से सात थे, ठीक है, टोटल सेवन। अगर हम बात करें यहाँ पे कि अगर मैं इन दोनों रैंक्स को ऐड कर देता हूँ, एक पर्सन के दोनों तरफ से जो रैंक दिए हैं उनको ऐड कर देंगे तो जो है नेचुरली उसमें क्या होगा, एक ज़्यादा होगा, ठीक है। जैसे मैं इसमें लेफ्ट लेफ्ट रैंक और राइट रैंक को ऐड कर दिया तो दोनों को ऐड करने पे एक ज़्यादा मिलेगा। तो हमें क्या करना है, हमने left rank plus right rank minus one करना है, ठीक है, ताकि हमें टोटल मिल जाए। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक जो पर्सन है, एक पर्सन जो है लेफ्ट से भी ट्वेंटी फिफ्थ नंबर पे है, राइट हैंड से भी ट्वेंटी फिफ्थ नंबर पे है, तो टोटल पर्सन कितने हो गए? अगर मैं twenty five plus twenty five करता हूँ तो बनते हैं फिफ्टी, ठीक है। तो उसमें एक ज़्यादा हो गया तो एक हमें कम भी करना पड़ेगा, तो एक कम करने पे कितना मिल रहा है, फोर्टी नाइन उसका आंसर बनेगा, ठीक है। अब देखिए इनके नेम्स के रिगार्डिंग भी आपको क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि लेफ्ट है तो लेफ्ट को और क्या कहा जाता है? लेफ्ट को कहा जाता है टॉप, ठीक है, फर्स्ट, फ्रंट, स्टार्ट। और उसी तरह से राइट को क्या कहा जाता है? राइट को टॉप का ऑपोजिट बनेगा बॉटम, मैं आपको बताता हूं इसके बाद, ठीक है। फर्स्ट का बनेगा लास्ट और फ्रंट का बनेगा बैक या बिहाइंड, दोनों में से कोई भी एक इनमें से यूज हो सकता है, ठीक है। और स्टार्ट का क्या बनेगा? स्टार्ट का बनेगा एंड, ठीक है। अब एक और चीज आपने इसमें समझनी है, देखिए क्योंकि कॉलम की फॉर्म में भी हो सकता है, कॉलम कहाँ पे आएगा? एग्जाम में या क्लास में कोई भी आपकी रैंकिंग है, ठीक है, या एग्जाम आपने दिया तो उसमें रैंकिंग बनती है, ठीक है। तो इस तरह से हम ले लेते हैं यहाँ पे कुछ पर्सन। ये है इसका टॉप एंड कॉलम में और इसका ये बॉटम एंड, ठीक है, शुरू और एंड। अगर कोई पर्सन मान लीजिए यहाँ पे है, लेफ्ट से कौन से, टॉप से कौन से नंबर पे, टॉप से है थर्ड नंबर, और बॉटम से देखें तो बॉटम से कहाँ पे है, बॉटम से है फोर्थ नंबर पे। अगर मैं दोनों को ऐड करके कम कर दूं, चार और तीन कितने बन गए, सात, सात में से एक कम कर दो कितना बन गया, छः। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे छः ही पर्सन है, ठीक है। साथ ही साथ देखिए इसके जो ऊपर होंगे, ठीक है, इसके ऊपर वाले रैंक क्या बोलेंगे, इनको बोलेंगे अबव, ठीक है। इसके नीचे वाले रैंक को क्या बोलेंगे, बिलो, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो लेफ्ट वर्ड हमारे रैंक्स हैं उनको क्या बोलेंगे, इनको बोलेंगे टू द लेफ्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टू द लेफ्ट. तो टू द लेफ्ट को और क्या कहा जाता है, इसको अबव भी कहा जाता है, अहेड भी कहेंगे और बिफोर भी कहेंगे। तो ये वर्ड का इसमें इंक्लूजन होगा, ठीक है। सिमिलरली इस तरफ के रैंक्स जो होंगे टू द लेफ्ट ये आगे, टू द राइट हमारे राइट की तरफ है तो टू द राइट, ठीक है। और टू द राइट को क्या बोलेंगे, लेफ्ट के अबव का क्या आएगा, बिलो, ऑपोजिट, और अहेड का क्या आएगा, बिहाइंड, ठीक है। बिफोर का क्या आएगा, आफ्टर। तो ये वर्ड का ध्यान रखना है, ये आपके बार बार यूज होते रहते हैं, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है। अब क्योंकि हमें इस तरह से भी आ सकता है कि टोटल पर्सन दिए हो, एक तरफ से रैंक आपको गिवन हो, दूसरी तरफ से रैंक फाइंड आउट करना, तो क्या करेंगे, ये पहले फॉर्मूला है, ठीक है। आपने इसको फॉर्मूला के तौर पे मत लेना, आप जो है इसमें कॉमन सेंस की तरह इसको यूज़ करना, ठीक है। अगर आपको कोई भी ऐसे सिचुएशन दे दी जाए तो उसको आप कैसे टैकल करोगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे left rank plus right rank minus one total ये बोला गया, ठीक है। तो टोटल की अगर हम बात करें तो टोटल में ये माइनस वन को ऐड कर दो, total plus one, total plus one minus one side rank, एक तरफ का रैंक उसमें से माइनस करने पे हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा दूसरी तरफ रैंक, दूसरी तरफ का रैंक, अदर साइड रैंक, ठीक है। बस इस चीज़ को याद रखना आपने। बस यहाँ पे आपके कॉन्सेप्ट खत्म होते हैं। अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन से आपको ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे कि ये क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर से है, इसको मैं बाद में डिस्कस करूंगा, पहले मैं ये क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए बेसिक लेवल का क्वेश्चन है, यहाँ पे गिवन है कि Manoj and Sachin are ranked seventh and eleventh respectively from the top in a class, ठीक है। क्लास में कितने हैं टोटल, थर्टी वन स्टूडेंट, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे रिस्पेक्टिवली वर्ड दिया गया है तो आपको इस तरह से इसको इमेजिन करना है कि जो मनोज है, मनोज पहले आएगा, कौन से नंबर पे है, मनोज है लेफ्ट से सेवन्थ नंबर पे, और सचिन, सचिन की अगर हम बात करें तो सचिन यहाँ पे कौन से नंबर पे आएगा, लेफ्ट से इलेवेंथ नंबर पे, ठीक है। टोटल कितने, टोटल अगर हम देखें इसमें तो टोटल है थर्टी वन। अब ये है राइट हैंड, अगर राइट हैंड से देखें लेफ्ट से कौन आ रहा है, लेफ्ट से पहला आया मनोज, राइट से कौन आया सच, जो है लेफ्ट से सेकंड नंबर पे आ रहा है सचिन। राइट हैंड से पहले कौन आ रहा है, सचिन, फिर कौन आ रहा है, मनोज। इनमें अगर हम गैप देखें तो क्या आ रहा है, सेवन में फोर ऐड कर दो इलेवन बन जाएगा, ठीक है। उसी तरह से अगर राइट हैंड से देखेंगे तो इसका पहले इसका रैंक आएगा फिर इसका रैंक आएगा। तो हमें क्या बताना है कि what will be their respective ranks from the bottom in the class. Bottom end से देखना है हमने, बॉटम एंड से देखिए राइट हैंड से इसकी पोजीशन कौन सी बन रही है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो क्या करना है, total plus one that is thirty two minus क्या कर दो, इलेवन माइनस कर दो, कितना आ जाएगा, ये बन जाएगा ट्वेंटी वन, ठीक है। ये ट्वेंटी वन बना, ठीक है। इसका रैंक जो है राइट हैंड से बना ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे लिख देता हूँ ट्वेंटी वन, ठीक है, क्योंकि अभी ये पहले आएगा तो ये बाद में आएगा, तो ट्वेंटी वन में ही फोर जो है इसमें फोर ऐड करने पे क्या बना है ट्वेंटी फाइव, तो ये राइट हैंड से कितना बनेगा, मनोज बनेगा ट्वेंटी फाइव। अब आपको क्या बोला गया है इसमें कि रिस्पेक्टिव रैंक्स बताने कहाँ से, राइट हैंड से, मनोज का पहले सचिन का बाद में, तो मनोज का जो है कितना बना ट्वेंटी फाइव और सचिन का कितना बना ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये जो होगा इसका आंसर बनेगा ऑप्शन सी। I hope आपको यहाँ से जो बेसिक कॉन्सेप्ट समझ आ चुका होगा, ठीक है। अब देखिए इसी के ऊपर जो है क्वेश्चन आपको प्रीवियस, कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, जो आपको प्रीवियस ईयर एग्जाम में आया था ये क्वेश्चन, ठीक है। इसमें ऑलरेडी गिवन है कि पूरी क्लास में कितने हैं, टोटल पर्सन है 83, ठीक है। और बोला गया है कि एक लाइन में खड़े हैं between Mahesh and Suresh there are 34 person standing, ठीक है। महेश और सुरेश के बीच में है 34 पर्सन, ठीक है। और बोला गया कि which of the which of the which of this could be the position of Mahesh, इनमें से महेश की कौन सी पोजीशन हो सकती है, ठीक है, so that it is possible to uniquely determine the position of Suresh. हमें सुरेश की पोजीशन बनानी है, ठीक है, उसको बताना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो है इनके बीच में कितने हैं थर्टी फोर। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पे पॉइंट्स देखो, पॉइंट का यूज करके देखेंगे हम। सबसे पहले यहाँ पे महेश की पोजीशन ये दी है, तो लेफ्ट एंड से महेश यहाँ पे होगा अगर इस जगह पे, तो उसकी पोजीशन कौन सी है, लेफ्ट से है ट्वेल्थ, फ्रंट बोला है तो मतलब शुरू से, ठीक है, तो लेफ्ट से ट्वेल्थ है। और उसमें इनके महेश और सुरेश के बीच में कितने हैं, महेश और सुरेश के बीच में थर्टी फोर है, ठीक है, और ये इधर आ गया। तो अभी क्या करना पड़ेगा मुझे, अगर इसकी पोजीशन बनानी है तो क्या करना है, ट्वेल्व, ट्वेल्व में थर्टी फोर प्लस वन, ये भी तो होगा एक पर्सन, तो थर्टी फाइव आ जाएंगे। तो ट्वेल्व में थर्टी फाइव ऐड करते हैं तो इसकी पोजीशन मैं इस तरफ से बता सकता हूँ, ठीक है। सिमिलरली जब मुझे लेफ्ट से इसकी पोजीशन मिल जाएगी, ठीक है, तो मैं राइट से भी इसकी पोजीशन बता पाऊंगा। देखिए जैसे कि यहाँ पे अगर इसकी पोजीशन बताना चाहूँ तो कितना बनेगा, थर्टी फाइव में ट्वेल्व ऐड कर दो, कितना बनेगा फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन इसकी पोजीशन बनी है लेफ्ट से। अगर राइट से बताना चाहे तो वो भी बता सकते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, एटी फोर माइनस फोर्टी सेवन, तो क्या आ जाएगा सेवन और यहाँ पे बनेगा थ्री, तो थर्टी सेवन्थ आ जाएगी इसकी राइट से पोजीशन, ठीक है। ऐसे हम इसमें बता सकते हैं। अब देखिए जैसे कि इसमें बताया गया है कि फोर्टी वन पोजीशन है कहाँ से, बिहाइंड से। बिहाइंड मतलब जो राइट हैंड है, राइट हैंड से ये पोजीशन बन रही है किसकी, महेश। अगर महेश यहाँ पे है तो इनके बीच में महेश और सुरेश के बीच में कितने आ रहे हैं, थर्टी फोर। तो अगर मैं इस राइट हैंड से फोर्टी वन में, फोर्टी वन में अगर मैं थर्टी फाइव ऐड करूंगा, ठीक है, फोर्टी वन में थर्टी फाइव ऐड करने पे अगर ये जो है इस नंबर से ज़्यादा हो जाएगा एटी थ्री से, तो ये पोजीशन नहीं बनेगी। हम चेक करेंगे उसको, ठीक है, जैसे हमने इसमें चेक किया, देखिए क्या बन रहा है यहाँ पे, इसमें सिक्स और ये बन गया यहाँ पे सेवन, ठीक है, तो सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स बन गया है, इसकी पोजीशन सेवेंटी सिक्स बन रही है, कहाँ से, राइट हैंड से, तो लेफ्ट हैंड से इसमें हम बता पाएंगे, ठीक है। उसी तरह से देखिए यहाँ पे फिफ्टी नाइन, ये फिफ्टी नाइन कहाँ से, बिहाइंड से, बिहाइंड मतलब ये महेश कहीं पे आगे यहाँ पे होगा, ठीक है, और सुरेश इसके इधर होगा, ठीक है। अगर इस पोजीशन को देखें तो क्या हम इसमें बना पाएंगे इसको, देखिए ये महेश आ गया, महेश की पोजीशन अगर राइट एंड से फिफ्टी नाइन होगी, ठीक है, और इसको अगर देखेंगे आ, सुरेश को, तो सुरेश क्या यहाँ पे हो पाएगा, देखिए फिफ्टी नाइन में प्लस मैं अगर थर्टी फाइव करता हूँ तो वो ऐड करके क्या बनेगा, ऐड करके इसमें जो है ज़्यादा वैल्यू बन जाएगी, ठीक है। इसका मीनिंग है कि इस पोजीशन को हम डिटरमिन नहीं कर सकते, बट महेश को अगर मैं आगे रखूंगा, सुरेश को इधर रखूंगा, तो हम इसमें बना सकते हैं, ठीक है। तो क्या आएगा इसमें, आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा इसमें कि हमारे पास जो इसमें बोथ ए और सी है, इनका यूज करके अगर हम करेंगे तो ये दोनों को दोनों बन जाएंगे, दोनों पोजीशन को इसमें बनाया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, both B A and C. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन हो चुका है, ठीक है। इस नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। In a row of boys Jeevan is seventh from the start, start से सेवंथ है, and eleventh from the end, ठीक है, ये बॉयज की रोज में है, ठीक है। In another row of boys Vikas is tenth from the start and twelfth from the end, ठीक है। क्या करना है, एक पर्सन के दोनों रैंक को ऐड करो, उसमें से एक कम कर दो, टोटल मिल जाएंगे। पहली रो में देखो कितना है, सात और ग्यारह, दोनों को ऐड किए कितने बन गए, अट्ठारह, उसमें से एक कम कर लो सत्रह। तो जीवन की रो में कितने आ गए, सत्रह जो है बॉयज आ गए। अगर विकास की रो में देखें तो क्या आ रहा है, टेंथ, ठीक है, स्टार्ट से, और ट्वेल्थ कहाँ से बन रहा है, एंड से। तो हमें क्या करना है, इन दोनों को ऐड करना है। ऐड करके क्या करेंगे, एक कम कर देंगे, ten plus twelve, twenty two minus one, twenty one, तो ट्वेंटी वन इसमें ऐड करेंगे तो टोटल कितना बनेगा, अभी देखिए थर्टी एट बन रहे हैं। इसमें हमें पूछा गया था कि how many person are there in the both rows together, तो टोटल कितना बन रहा है, थर्टी एट, ठीक है।
जैसे कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है कि ये बहुत बार इस तरह का क्वेश्चन आया हुआ है। इसमें बोला गया है in a row of girls there are 16 girls between Priya and Natasha. Almost हमने जो पहला क्वेश्चन डिस्कस किया उसी की तरह। Priya is thirty second from the left end of the row. Priya thirty two number पे है, कहाँ से? लेफ्ट एंड से, ठीक है। जैसे अगर हम लेफ्ट एंड से देखेंगे तो 32 नंबर पे। अब ऐसे इसमें दो कंडीशन बन सकती हैं, ठीक है, कि लेफ्ट एंड से प्रिया यहाँ पे हो, ठीक है, 32 नंबर पे बन गई, और यहाँ पे नताशा है, और इनके बीच में कितनी है, 16 गर्ल्स हैं, ठीक है। अगर मैं नताशा का रैंक बताना चाहूँ तो क्या करेंगे, 32 में 17 ऐड कर दो तो उसका लेफ्ट से आ जाएगा 49 रैंक, ठीक है। इसका दूसरा जो है कंडीशन ऐसे भी बन सकती है कि प्रिया इधर हो, जो कि कौन से नंबर पे बन रही है, 32, ठीक है, और यहाँ पे नताशा कहीं पे हो, इनके बीच में 16 लड़कियां हैं। अगर मैं इसमें 32 से क्या करूं, इसमें ये 16 माइनस करता हूं तो यहाँ तक की लड़कियां मिल जाएंगी, ठीक है। बट मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रिया को भी माइनस करना पड़ेगा। इसका मीनिंग है कि 32 में से 17 अगर माइनस करते हैं तो 15 आ जाएगा, जो कि प्रिया और 16 लड़कियों को छोड़ के जो ये जो लड़कियां बच गई इनकी पोजीशन बन जाएगी, इतनी लड़कियां बन जाएगी। तो इसका मीनिंग है कि 15 नताशा तक जो जितनी भी लड़कियां वो हमें मिल जाएगी। तो ये 15 बन रहा है, तो इससे हम डिटरमिन कर पा रहे हैं कि नताशा का रैंक क्या आएगा, इसमें भी कर पा रहे हैं। बट यहाँ पे बोला कि Priya is nearer to the right end than Natasha in the row, ठीक है। वो नताशा जो है, नताशा के कंपैरिजन में देखेंगे तो प्रिया राइट हैंड के ज़्यादा नज़दीक है, तो ये बन रहा है ऊपर वाला गलत है। तो हमें क्या बताना है, how far away is Natasha from the left end of the row. Left end से कितने नंबर पे है, वो है पंद्रह नंबर पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में बोला गया कि Deepak is ninth from the left and Kashish is thirteen from the right, ठीक है। दे एक्सचेंज। देखिए ये क्वेश्चन बहुत जो है आपको आ, बहुत तरह से इसमें पूछा जा सकता है, एक्सचेंज या इंटरचेंज का। तो आपको दो से तीन टाइप इसमें बन सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इस क्वेश्चन को करना है। दीपक का नाइन्थ है लेफ्ट से और कशिश का जो रैंक है वो थर्टींथ है राइट से। इन्होंने क्या किया, इंटरचेंज। जैसे मान लीजिए इधर जो है दीपक है, यहाँ पे कशिश है, ये लेफ्ट से है नाइन्थ नंबर पे और ये कशिश है थर्टींथ नंबर पे राइट से, ठीक है। इन्होंने किया इंटरचेंज। अब दीपक उठा कशिश की जगह आया और कशिश उठी दीपक की जगह। इन्होंने जब इंटरचेंज किया तो दीपक की यहाँ पे नई पोजीशन आ रही है, कहाँ से, लेफ्ट हैंड से। तो लेफ्ट हैंड से कौन से नंबर पे बन रहा है ये दीपक, यहाँ पे जाने पे ये कितना बन रहा है, ये बन रहा है, ये नई पोजीशन है दीपक की, और लेफ्ट हैंड से बन रहा है सेवनटीन्थ नंबर पे, ठीक है। तो सिंपली हमें क्या करना है, दीपक का ही पुराना रैंक दिया गया और दीपक का ही नया रैंक दिया गया। इन दोनों रैंक्स में देखना है कि डिफरेंस कितना है। जितना इसमें डिफरेंस होगा उतना ही कशिश के पुराने रैंक में और कशिश के नए रैंक में डिफरेंस होगा। तो क्या आ रहा है, नौ से मुझे सत्रह बनाना है, क्या करना पड़ेगा, इसमें आठ ऐड करना पड़ेगा। सिमिलरली इसमें अगर कशिश के पुराने रैंक में मैं ये आठ ऐड कर देता हूँ तो नया रैंक आ जाएगा। तो उसका राइट हैंड से इस नई पोजीशन पे रैंक कितना आएगा, इसका आएगा ट्वेंटी फर्स्ट, ठीक है। तेरह में आठ ऐड कर दो इक्कीस, ठीक है, यहाँ पे बनेगा कशिश का रैंक। अब ये तो हो गया आपका जो कि क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है, then find the new position of Kashish from the right end of the row. Right end से हमें फाइंड आउट करनी है नई जगह पे, तो क्या आ रहा है उसका ट्वेंटी वन, ये तो आ गया इसका आंसर। बट हमें क्या करना है, हमें इसमें क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि टोटल फाइंड आउट करो। तो टोटल कैसे फाइंड आउट करेंगे, टोटल फाइंड आउट करने के लिए आपने क्या करना है, इसमें एक पर्सन का पुराना रैंक, जैसे ये इसका ओल्ड रैंक है, और दूसरे पर्सन का नया रैंक, इन दोनों को ऐड कर दो। तेरह और सत्रह को ऐड करने पे, जैसे कि यहाँ पे बन रहा है, इसी सीट पे बन रहा है, एक थर्टींथ रैंक एक सेवनटीन्थ रैंक, इन दोनों को ऐड करने पे क्या बन रहा है, टोटल बन गया। टोटल में से माइनस एक कर दो, ठीक है, तो क्या बन रहा है इसमें thirteen plus seventeen thirty, thirty minus one that is equal to twenty nine, ठीक है। तो आपने टोटल को फाइंड आउट करने के लिए क्या करना है, one's old rank plus others new rank minus one, ठीक है, तो ये बन जाएगा इसमें इसका आंसर टोटल फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है। तो 29 इसमें टोटल बनेगा। और एक और चीज़ इसमें आपको क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि बताओ उस इन दोनों के बीच में कितने हैं, इन दोनों के बीच में कितने पर्सन आएंगे। तो क्या करना है, जो डिफरेंस होता है, ठीक है, पुराने रैंक और नए रैंक में उसका जो डिफरेंस होगा उसमें से एक कम कर लो, ठीक है, उसको याद रखना आपने डिफरेंस माइनस वन, ठीक है। जैसे कि अगर हम इसमें फाइंड आउट करने जाएंगे तो कितने बनेंगे, इसमें बनेंगे सात, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका। अब इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, इसमें हमें बताना है minimum number of persons. But minimum number of persons की जगह आपको पहले क्या होगा, पहले आपने समझना है कि इसमें सीटिंग कैसे होगी। जब भी मिनिमम आए तो आपने क्या करना है, उसको ओवरलैप करना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे सीटिंग है इस तरह से, राम की पोजीशन कहाँ पे है, लेफ्ट से सिक्स नंबर पे, ये राम आ गया लेफ्ट से सिक्स नंबर पे। और शुभम की कितनी पोजीशन है, राइट से इसमें शुभम बन रहा है सेवन्थ नंबर पे, ठीक है। There are three student between them, इनके बीच में तीन लोग हैं, तीन स्टूडेंट्स हैं। How many boys are there in the court, how many minimum number of persons in the that queue, ठीक है। ये पर्सन्स यहाँ पे आएगा, ठीक है, क्योंकि ये नहीं बताया इसमें स्टूडेंट में तो बॉयज़ भी आएंगे गर्ल्स भी आएंगे, बट यहाँ पे आपने इसको समझना है, ठीक है। देखिए क्योंकि मिनिमम है तो मिनिमम के केस में आप क्या करेंगे, मिनिमम के केस में ये तो आगे इसकी मैक्सिमम की कंडीशन कि जो लेफ्ट से रैंक दिया तो लेफ्ट की तरफ रखो, जो राइट से रैंक दिया वो राइट की तरफ रखो, ठीक है। इसमें क्या बनेगा, देखिए यहाँ तक छः बने, सात आठ नौ, ठीक है, नौ और सात कितने बन गए, सोलह, तो उसमें बनेंगे जो मैक्सिमम बनेंगे वो सोलह बनेंगे। बट हम मिनिमम की बात करें तो मिनिमम के केस में क्या होगा, जो लेफ्ट से पोजीशन होगी राइट की तरफ होगी, राइट की पोजीशन लेफ्ट की तरफ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपको देखने से पता चलेगा, इसमें राम की अगर हम पोजीशन देखें तो राम क्योंकि लेफ्ट से इसका रैंक दिया है तो वो राइट एंड के ज़्यादा नज़दीक होगा, ये राम आ गया, ठीक है। लेफ्ट से किसने नंबर पे है, सिक्स नंबर पे। और शुभम की अगर हम देखें तो शुभम राइट हैंड से कौन से नंबर पे है, सेवन्थ नंबर पे, और तीन लोग इनके बीच में, ठीक है। अब आपने बेसिक कॉन्सेप्ट को समझना है कि कहना क्या चाहते हैं यहाँ पे। लेफ्ट से देखें तो राम की पोजीशन कौन सी बन रही है, सिक्स। जब हम वापस लेफ्ट हैंड की तरफ चले तब भी हमारे पास सिक्स बनने चाहिए, तो देखिए यहाँ पे कितना बन रहा है, एक राम बन गया, दूसरा पर्सन ये है, तीसरा, चौथा, पांचवा शुभम बन रहा है, ठीक है, पांच बन गए। अभी हमें हम, कितने चाहिए, सिक्स चाहिए, तो सिक्स के लिए क्या चाहिए हमें, एक और पर्सन चाहिए, ठीक है। जब एक और पर्सन यहाँ पे बन गया, आप देख सकते हैं कि जो शुभम का रैंक है सात यहाँ तक बन रहे, शुभम तक सात बन रहे थे, उसके नेक्स्ट एक और है, तो कितने बन रहे हैं, उसमें बनेंगे आठ, ठीक है, ये आठ बन गए। अब सिमिलरली आप देखिए जो शुभम का रैंक है वो राइट हैंड से बन रहा है सात, हमें सात ही बनाने हैं, ठीक है। जब हम राइट हैंड की तरफ चलेंगे इससे, तो पहला एक आगे ये, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांच बन गए, ठीक है। हमें कितने चाहिए, सात, सात के लिए दो चाहिए। आप चाहे सिंगल सिंगल लाइन को काउंट कर लो, या जो है इसमें देखिए यहाँ पे लेफ्ट से यहाँ तक राम तक बने थे सिक्स, दो आगे बने तो कितने बन गए एट, या आप सिंगल काउंट करेंगे तब भी आपके पास एट बनेंगे, ठीक है। बट ये जो है आपको थोड़ा सा लेंथी मेथड लग सकता है, इसकी जगह आप क्या करेंगे, आपने याद रखना है कि एक तो है पर्सन राम, दूसरा है शुभम, और इनके बीच में है तीन, तो तीन और दो कितने बन गए, पांच, ठीक है। अब पांच बने तो पांच का क्या मीनिंग है, ओके, तो आपने याद रखना है इसमें दो ये पर्सन हो गए, ठीक है, राम और शुभम, और तीन इनके बीच में। अब नंबर ऑफ पर्सन जो हमारे पास नोन है वो कितने हैं, वो है पांच, ठीक है। बट अगर हम देखेंगे इसमें कि अननोन कितने हैं, तो अननोन फाइंड आउट करने के लिए क्या करना है आपने, इसमें याद रखना है कि फाइव हमारे पास ऑलरेडी है, मुझे बनाना है सिक्स, तो सिक्स करने के लिए क्या करेंगे, जो राम का रैंक यहाँ पे है, राम का है सिक्स, कहाँ से, लेफ्ट से, ठीक है। सिक्स करने के लिए एक मुझे रिक्वायर्ड है, एक एक्स्ट्रा रिक्वायर्ड है, तो वो क्या करेंगे, जो रिक्वायर्ड है वो आपने ऑपोजिट रैंक में ऐड करना है, मतलब ऑपोजिट पर्सन के। यहाँ पे शुभम है शुभम का रैंक जो कि सेवन्थ बन रहा है राइट से, तो इसमें ऐड करेंगे, ठीक है, पाँच हमारे पास पहले से थे, एक इसमें एक्स्ट्रा चाहिए था तो एक इसमें ऐड करेंगे तो टोटल कितने बनेंगे, आठ, ठीक है। सिमिलरली देखिए अब यहाँ पे शुभम जो था वो सातवें रैंक पे है राइट हैंड से, ठीक है, मेरे पास ऑलरेडी पाँच है, दो मुझे यहाँ पे चाहिए सात बनाने के लिए, तो जो दो चाहिए वो किसमें ऐड करेंगे, इसके ऑपोजिट रैंक में, तो टोटल कितने बन गए, इसमें भी आठ बने। तो आप किसी को भी यूज कर लो, आपके पास आंसर आ जाएगा minimum number of person that is eight, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर रहे हैं जो कि दिया गया यहाँ पे क्लास में बताया गया है, in a class among the pass students Amisha is twenty second from the top and Shivani who is five ranks below Amisha. अब ऐसे आप इसको बना के देखें, जैसे कि टोटल क्लास जिसमें कि सिर्फ पास स्टूडेंट की बात कर रहे हैं, अमीषा यहाँ पे कहीं पे है, जिसका टॉप से रैंक कितना है, टॉप से रैंक है ट्वेंटी टू, ठीक है, और शिवानी उससे पांच रैंक नीचे है, तो बिलो मतलब है इसमें बाईस में पांच ऐड कर लो कितना आ जाएगा, सत्ताईस, ये ट्वेंटी सेवन आ गई, ये शिवानी बन गई, ठीक है, शिवानी ये बन गई। और क्या बोला है, is thirty fourth from the bottom, यही शिवानी अगर बॉटम से देखेंगे तो बॉटम से इसका रैंक कितना बन रहा है, ये बन रहा है थर्टी फोर्थ, ठीक है, क्योंकि अब मुझे शिवानी की दो पोजीशन मिल गई, टॉप से भी और बॉटम से भी, तो मैं टोटल फाइंड आउट कर पाऊंगा ना। देखिए ट्वेंटी सेवन प्लस थर्टी फोर कितना बना, सिक्सटी वन, उसमें से एक कम कर लो तो कितना बनेगा, सिक्सटी, तो इसमें जो पास स्टूडेंट हैं वो बन रहे हैं सिक्सटी, ठीक है। अब देखिए आगे क्या बोला गया इसमें कि all the students from the class have appeared for the exam, ठीक है, तो ये तो पास हो गए, सभी स्टूडेंट उसमें अपीयर हुए हैं, तो उसमें कुछ फेल भी होंगे। If the ratio between the pass and fail is four is to one, अगर पास फेल की रेशो है वो फोर इज टू वन है, तो क्लास में टोटल स्टूडेंट कितने हैं, तो हमें ये बताना। तो देखिए यहाँ पे फोर अगर है तो फोर इस तरह से आएगा ना कि ये फोर और वन को हम फोर एक्स और एक्स कर लेंगे। अगर मैं इसको फोर एक्स को इस तरह से लिखूंगा सिक्सटी के बराबर, तो एक्स कितना बनेगा, एक्स बनेगा फिफ्टीन। एक्स अगर फिफ्टीन है तो एक्स क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा वन, वन एक्स मतलब वही सेम आ गया, ठीक है। तो उसका मीनिंग है कि अगर मैं सिक्सटी प्लस फिफ्टीन को ऐड करूंगा तो कितना बनेगा, सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव क्या बताएगा मुझे, total number of person in that class ये मुझे बता देगा। तो ये कितना आएगा, ऑप्शन सी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। सिंपली हमने क्या रेशो का यूज करना है इसमें, और ये हमने क्या किया जो मैंने आपको सबसे पहले इसमें बताया था कि अगर दोनों तरफ से एक पर्सन का रैंक दिया उसका यूज करना है, ठीक है।
अब देखिए जैसे कि ये क्वेश्चन है, बहुत बार ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, और ये क्वेश्चन आपको रैंकिंग में यूजुअली देखने को मिलेगा, चाहे आप जो है सी सेट I S की बात करें, चाहे आप पी सी एस की बात करें, ठीक है, पंजाब की या हरियाणा की, किसी में भी आपको ये क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। एच सी एस में भी ऐसा क्वेश्चन आया हुआ था। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, H P and Q are standing in a queue. एक लाइन है जिसमें कि तीन पर्सन है, ठीक है, सिर्फ इन्हीं के नाम बताया गया, बाकी भी इसमें पर्सन होंगे। There are five person between H and P, H और पी के बीच में कितने हैं, फाइव पर्सन है, और सिक्स पर्सन किसके बीच में, पी और क्यू के बीच में, ठीक है, छह लोग हैं। और बोला गया if there are four person ahead, ahead का क्या मीनिंग है, अहेड का मीनिंग है हमारे लेफ्ट की तरफ, ठीक है, ahead of Q and twenty five percent behind H, H के बाद ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। Then which could be the minimum number of person in that queue, इस क्यू में कितने पर्सन होंगे, मिनिमाइज करना है उसको, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे अगर आपने फाइंड आउट करना है तो क्या करेंगे, देखिए एच और पी के बीच में कितने हैं, एच और पी के बीच में है पाँच पर्सन, ठीक है, और पी और क्यू के बीच में कितने हैं, छः। तो पी और क्यू, अगर मैं क्यू को मान लीजिए यहाँ पे रखता हूँ तो छः बन जाएंगे, जरूरी थोड़ी ना कि ऐसे बने, ऐसा भी तो बन सकता है कि क्यू पहले हो, उसके बाद पी आ जाए, उसके बाद एच आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इनके बीच में पाँच और इधर छः, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि क्यू की पोजीशन इधर हो जाए, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए ये क्यू पहले आ गया, फिर उसके बाद यहाँ पे बीच में एच और पी, ठीक है। इस केस को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे एच और पी के बीच में पाँच और पी और क्यू के बीच में छः बनाने, तो देखिए पाँच तो ऑलरेडी हैं, ठीक है, एच और पी के बीच में सिक्स जो बनेगा वो एच बन जाएगा। तो पी और क्यू के बीच में छः जो चाहिए थे वो ये लोग बन रहे हैं, ठीक है, तो पी और क्यू के बीच में छः। अब यहाँ पे जो आगे इसमें बताया गया if there are four person ahead of Q, Q के पहले जो है चार हैं, तो इसमें तो हम चार बना सकते हैं, इसमें भी हम चार बना सकते हैं, बट इसमें देखिए क्यू के पहले कितने, छः, सात, सात पाँच बारह, तेरह, तेरह लोग इसके पहले आ गए। इसका मीनिंग है कि ये कंडीशन जो होगी ये हमारे एप्लीकेबल नहीं है, इसको हम रिमूव कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बोला गया है कि क्यू के बाद and twenty five percent behind H, H के बाद कितने हैं, ट्वेंटी फाइव। अगर हम इस कंडीशन को देखें तो यहाँ पे कोई भी ओवरलैपिंग नहीं हो रही किसी भी तरह की, तो ये बन गई आपकी मैक्सिमम की कंडीशन, ठीक है, तो मैक्सिमम बन रहा है। बट अगर हम इस इस केस में देखें तो उसमें ओवरलैप कर दिया है, ठीक है। और देखिए एच के बाद मुझे कितने चाहिए, ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव में देखिए पाँच ये बन गए, सिक्स ये बन गया, ट्वेंटी फाइव में से अगर छः कम कर दें तो कितना आएगा, उन्नीस, तो पी के बाद उन्नीस बनेंगे, तो ये बन गया मिनिमम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप फाइंड आउट कैसे करेंगे, उन्नीस प्लस पाँच चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, तो मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन कितने बनेंगे, थर्टी वन, थर्टी वन जो कि आपकी ऑप्शन ए बन रही है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन इस तरह से होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी थोड़ा सा इससे रिलेटेड ही है। देखिए बोला गया कि three persons A B C are standing in a queue but not necessarily in the same order, इस ऑर्डर में नहीं है, ठीक है। If there are four persons between A and B and seven persons between B and C, ठीक है, बोला गया इसमें if there are eleven persons ahead of C and thirteen persons behind A, तो हमें बताना है कि मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन, आपको ऐसे ही ज़्यादातर क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, मैक्सिमम वाले आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें से देखिए यहाँ पे ए बी सी तीन पर्सन है, कैसे, चार पर्सन है ए और बी के बीच में। मान लीजिए ये ए आ गया, इधर बी आ गया, इनके बीच में चार है, ठीक है, और सात पर्सन है बी और सी के बीच में। मान लीजिए यहाँ पे मैं सी को कर देता हूँ, इधर सात आ गए, तो सात कैसे बनेंगे, चार और एक पाँच, पाँच और दो सात, ये बन गया, ठीक है। अब सी के पहले कितने हैं, सी के पहले हैं ग्यारह, ठीक है, सी के पहले ग्यारह है तो यहाँ पे ग्यारह आ गए। और उसी तरह से ए के बाद कितने हैं, ए के बाद है तेरह, तो देखिए यहाँ पे चार और एक पाँच, पाँच ए आ गए तो आठ आगे बनेंगे, ठीक है। जरूरी थोड़े ना ऐसे ही बने, इसमें डिफरेंट फॉर्म में भी हो सकता है। अगर मैं बी को पहले रखूं, ए को बीच में रखूं और सी को एंड में रखूं, ऐसे भी तो हो सकता है इसका रिवर्स ऑर्डर में, ठीक है, कि बी और ए के बीच में कितने हैं चार, बी और सी के बीच में कितने हैं सात, तो चार पाँच छः सात, तो यहाँ पे दो आ जाएंगे। सी के पहले कितने, अब सी के पहले ग्यारह बनाने हैं, इसके और ज़्यादा मिनिमाइज हो जाएगी, तो क्या बनेगा दो तीन, तीन और चार ये सात बना, आठ, आठ और तीन कितने हो ग्यारह, तो इसमें क्या आएगा बी के पहले तीन आएंगे, ठीक है, ये बन गया। अभी हमें क्या बनाना है, हमें बनाना है तेरह परसेंट किसके बाद, ए के बाद, तो ए के बाद तेरह बनाना है, तो क्या बनेगा यहाँ पे दो ये बना, तीसरा ये बना, तो इसमें तीन और आगे कितना आएगा दस। अब आप देख सकते हैं कि ए के बाद कितने बन रहे हैं, तेरह बन रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं इसमें से मिनिमम कौन सा बन रहा है। अब आप देखिए यहाँ पे नंबर्स को ऐड करें, ग्यारह प्लस दो तेरह, तेरह चार सत्रह, सत्रह और आठ कितने हो गए पच्चीस, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, अट्ठाईस है, ठीक है, अट्ठाईस भी ऑप्शन में मिल रहा है। बट यहाँ पे देखिए इसमें अगर हम देखें तो ये दस, दस दो बारह, बारह सोलह, सोलह तीन उन्नीस, बीस इक्कीस बाईस, इसमें और कम हो गया ना, तो मिनिमम कौन सा बन रहा है, ये ऑप्शन ए बन रहा है, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, प्रीवियस क्वेश्चन भी समझ आया होगा, और किस तरह से हमने कंडीशंस को बनाना है ये भी आपको समझ आया होगा, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन टू क्वेश्चन वेरी करेगा, बस आपको क्या करना है उसको मिनिमाइज करने की कोशिश करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a queue Rita is tenth from the front while Atul is twenty fifth from the behind, Mamta is just in the middle of two, दोनों के बीच में, ठीक है। तो इस तरह से है, रीटा कौन से नंबर पे है, रीटा है लेफ्ट से टेंथ नंबर पे, ठीक है, और अतुल राइट से 25 नंबर पे ममता यहाँ पे कहीं पे बीच में है, ठीक है। और बोला गया अगर 50 टोटल हो पूरी रो में तो आपको बताना है कि what position does Mamta occupy from the front of the row. अब देखिए क्योंकि इन दोनों के बीच में, अब देखिए 25 10 35, 35 अगर मैं 50 में से कम करूंगा 35 तो क्या आएगा 15। 15 का मतलब है इन दोनों के बीच में 15 लोग हैं, 15 लोग हैं तो क्या आएगा 15 का मीनिंग है इधर से 8 और इधर से 8, ठीक है। यहाँ पे बीच में एक पर्सन होगा, पहले 7 होंगे बाद में भी 7 होंगे, मतलब शुरू से भी 8वां रैंक और एंड से भी 8वां रैंक, ठीक है। तो इसमें अगर मैं पोजीशन देखूं ममता की तो कौन सी बनेगी, यहाँ पे तो 7 है इन दोनों के बीच में, 8वां ये बना तो इसका मीनिंग है कि लेफ्ट से बनेगी एटीन्थ पोजीशन। अगर मैं इसी की पोजीशन राइट हैंड से फाइंड आउट करना चाहता हूँ तो क्या आएगा पंद्रह, पच्चीस प्लस आठ कितने बनेंगे 33, तो राइट हैंड से 33 नंबर पोजीशन आएगी। हमें क्या बताना, हमें सिंपली बताना था कि शुरू से कौन सी पोजीशन है, तो ये एटीन्थ इसका आंसर बनेगा, ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखिए आप, यहाँ पे थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में बहुत सारी चीजें दी गई हैं, ठीक है। अगर ये चीज समझ आएगी तो आप सभी क्वेश्चन को कर पाएंगे। Study the following information to answer the given question. तो इस क्वेश्चन में यहाँ पे देखिए गिवन है कि in a class of boys and girl Amar's rank is twelfth and Mamta's Meeta's rank is eight, ठीक है। तो इस तरह से है पूरी क्लास में अमर का रैंक है ट्वेल्थ और मीता का रैंक है एट, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे कोई भी एंड नहीं बताया गया तो शुरू और एंड हम इस तरह से करेंगे, जब भी आपको रैंकिंग दी है तो शुरू से दी होती है, ओके। आगे बताया कि अमर का रैंक जो है बॉयज में सिक्स्थ है और मीता का रैंक गर्ल्स में थर्ड है। इस तरह से आ जाएगी कि अमर बॉयज में सिक्स नंबर पे इंटेलिजेंट है, ठीक है। तो उसके पहले इंटेलिजेंट कितने हैं, पांच, ठीक है। और मीता जो है थर्ड नंबर की इंटेलिजेंट है, लेफ्ट से थर्ड नंबर, और यहाँ पे मीता है और इसमें बोला गया है कि इसके पहले इंटेलिजेंट गर्ल कितनी है, दो, ठीक है। इसी तरह से अगर हम देखें in the class Meeta's rank is fifty second from the other end. Second end से देखें तो इसका मीता की ही रैंक कौन सा है, 52, ये राइट हैंड से 52 है। अगर मैं टोटल फाइंड आउट करना चाहूंगा तो कितना बनेगा, ये बनेंगे 59, ठीक है, 60 माइनस वन फिफ्टी नाइन। और उसी तरह से बोला गया है कि from the other end Amar's rank among the boys is twenty six, twenty six है बॉयज में। अब देखिए यहाँ पे अमर है, राइट हैंड से रैंक देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्स है और टोटल अगर हम देखेंगे तो कितना आएगा, 25 और छः बत्तीस माइनस एक इकतीस, इकतीस बॉयज आ गए। और उसी तरह से 59 में से अगर मैं 31 कम करूंगा तो ये गर्ल्स क्या बनेंगे, गर्ल्स बनेंगे इसमें आ, गर्ल्स बनेगी ट्वेंटी एट, ठीक है। ट्वेंटी एट की अगर हम बात करें तो उसमें कितना बनेगा, यहाँ पे मीता का जो है राइट हैंड से रैंक देखेंगे तो कितना बनेगा, ये भी आपका ट्वेंटी सिक्स ही बनेगा। मतलब मीता के बाद भी कितनी लड़कियां होंगी, मीता के बाद भी यहाँ पे पच्चीस लड़कियां होंगी और अमर के बाद भी यहाँ पे कितने होंगे, पच्चीस लड़के होंगे, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे हमने ये चीज़ फाइंड आउट कर ली है, देखिए मीता के पहले कितने टोटल, टोटल सात है, जिसमें से क्या बोला गया है, दो इंटेलिजेंट है लड़कियां, गर्ल्स दो आ गई और बॉयज़ कितने आ रहे हैं, पाँच, ठीक है। मीता और अमर के बीच में बीच में कितने हैं, चार, इनका डिफरेंस है माइनस, तो इसमें यहाँ पे तीन बनेंगे, ठीक है, माइनस एक करना पड़ेगा तीन, और अमर के बाद जितने पर्सन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में बोला गया है how many girls are there between Amar and the last ranker if it is a girl. Fifty ninth number पे एक गर्ल हो, ठीक है। तो अमर के बाद देखिए यहाँ पे कितने बॉयज हैं, बॉयज हैं ट्वेंटी फाइव, बट अगर हम गर्ल्स की बात करें तो मीता के बाद कितनी गर्ल्स हैं, मीता के बाद है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव गर्ल्स थी, बट उसमें से तीन गर्ल्स यहाँ पे है तो ट्वेंटी टू गर्ल्स है, बट यहाँ पे लास्ट रैंक में भी एक गर्ल है तो कितनी बनी, ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन जो होगा इसका आंसर बनेगा ऑप्शन ए, इसका आंसर बनेगा, ठीक है। तो ये था हमारा question and that is the end of the video. Thank you for your cooperation. Please like, subscribe and share.